आपके पास samsung galaxy A05 है या फिर A05s है तो उसके अंदर call forwarding या कॉल डाइवर्ट कैसे सेट कर सकते हैं, यानी कि जब भी आपके नंबर पे कोई कॉल करे तो जाए किसी और के नंबर पे, या आप लगाना चाहते हैं कि जब भी आप आपका PHONE स्विच ऑफ हो जाए तो उसके बाद किस पे जाए तो वो भी आपको कर लेना होता है। उस कंडीशन में करने के लिए आपको करना क्या होता है, थ्री डॉट पे जाएंगे, यहाँ पे सेटिंग दिखेगा, इस पर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद नीचे की साइड जाना है, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको टैप कर देना है। यहाँ पे आपको दिख जाता है call forwarding, इस पर आपको टैप कर लेना है। यहाँ पे आपको दिया जाता है वीडियो कॉलिंग और वॉइस कॉलिंग। आपको कौन से कॉलिंग को आपको ट्रांसफ़र करना है, तो मैं चाहूँगा कि वॉइस कॉलिंग हो। इस पर करेंगे तो चार ऑप्शन आते हैं कि किस टाइप में आपका कॉल मतलब ट्रांसफ़र हो। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फॉरवर्ड when बीजिंग या फॉरवर्ड when अनआंसर्ड या फॉरवर्ड when unreachable, यानी कि जब भी आप कॉल नहीं उठाते तब आपका कॉल ट्रांसफ़र हो, या आपका PHONE नेटवर्क कवरेज से बाहर हो तब करे, या फिर या तो आप जब बिजी हो तब आपका ट्रांसफ़र करें। तो मैं चाहूँगा ऑलवेज फॉरवर्ड पे करें कि किसी भी कंडीशन में हो तो मेरा कॉल डायरेक्टली फॉरवर्ड हो जाए। तो उस पर जैसे टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर मैन का आइकन मिलता है। अगर इस पर आप टैप करते हैं तो यहाँ पे जो भी आपका नंबर होता है यहाँ पे से उसको भी डायरेक्टली आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, करने के बाद यहाँ पे जैसे ये हो गया, बाकी यहाँ से अगर आपको हटाना है, आप मैनुअली कोई नंबर डालना चाहते हैं, जैसे कि ये वाला नंबर मैं डाल रहा हूँ, ठीक है, डाल के ऐसे इनेबल कर देंगे तो यहाँ से आपका call forwarding सेट हो जाता है। अब जब भी मान चलो अगर मेरा PHONE स्विच ऑफ है या call forwarding सॉरी अनरीचेबल बता रहे हैं या बिजी बता रहा है, तो ऑटोमेटिकली इस नंबर पे मेरा कॉल ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से कर लेंगे। बाकी कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका कवरेज क्षेत्र से बाहर रहता है तो किसी और पे भी कॉल चला जाता है, तो उस कंडीशन में भी आप परेशान हो जाते हैं। तो यहाँ से अगर आपको बंद करना होगा तो आप बंद कर लीजिएगा, यानी कि आपको सिचुएशन के हिसाब पे डिपेंड करता है कि अगर आपको call forwarding लगानी तो ऐसे लगा लेंगे, अगर बंद करनी है तो यहाँ से आप डिसेबल कर देंगे तो यहाँ से आपका बंद हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप अपने PHONE में कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।